जैसा कि आप सभी को विधिवत रूप से ज्ञात होगा कि राजस्थान में नहीं अपितु पूरे भारत में जो है सामाजिक अधिकारिता शिविर जो है उसके अंतर्गत लगने वाला है, जिसमें निःशुल्क आपको जो है सहायक उपकरण प्रदान किए जाएँगे। अब कौन कौन से किया जाएँगे ये आपको मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था कि आपको क्या क्या उसमें मिलने वाला है। अब बात आती है कि इसमें हम लेकर क्या क्या जाएँ। कहने का मतलब जब भी आपका ये लगेगा आपके ज़िले के स्तर पर, पंचायत समिति स्तर पर जब भी ये लगेगा शिविर, तो आपको वहाँ पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं। साथियों केवल और केवल ज़्यादा कंफ्यूज मत होनिएगा, दो ही कम में जो है ऐसे तीन डॉक्यूमेंट जो आपको ले जाने हैं, ठीक है। तो आइए बात करते हैं दिव्यांगजन हेतु पात्रता एवं साथ में लाए जाने वाले प्रपत्रों का विवरण, ठीक है। तो कौन कौन सा है? यूनिक डिसेबिलिटी आईडी, जिसे आप कहते हैं यूडीआईडी कार्ड। क्या कहते हैं साथियों आप? यूडीआईडी कार्ड जो आपका है दिव्यांगता का, वो आपको जो है साथ में ले जाना है, ठीक है। जो भी चालीस प्रतिशत से ऊपर होना चाहिए, सक्षम अधिकारी द्वारा जो होना चाहिए, मतलब पूरा एक तरफ से डिजिटल होना चाहिए आपका यूडीआईडी कार्ड, वैसे डिजिटली होता है चालीस प्रतिशत से ऊपर, ठीक है। चार चीज़ें ले जानी आपको, मैंने तीन बोला था, सॉरी, चार चीज़ें कौन कौन से? यूडीआईडी कार्ड आपको साथ में ले जानी है भाई, आप दिव्यांग हो तो आपको जो है यूडीआईडी कार्ड साथ में ले जाना है। दूसरे नंबर वाला अगर आपके पास जो आता है डॉक्यूमेंट, वो है आपका आधार कार्ड। जी हाँ साथियों, आपको आधार कार्ड जो है साथ में ले जाना है। कौन सा कार्ड? आधार कार्ड आपको साथ में ले जाना है। आई बात समझ में? आधार कार्ड। इसके अलावा आपको आय प्रमाण पत्र, अब यहाँ पे देखिए सबसे ज्यादा कंफ्यूज आप जहाँ पर होंगे वो है तीसरे नंबर वाले में। आय प्रमाण पत्र ले जाना है क्या नहीं? आ, मतलब आय प्रमाण पत्र केवल उन्हीं दिव्यांगों को ले जाना है। मेरी बात पर ध्यान दीजिएगा, एक ही बार में कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। आय प्रमाण पत्र केवल उन्हीं दिव्यांगों को ले जाना है जिनको पेंशन नहीं मिलती है। आई बात समझ में? और उनका जो है आय प्रमाण पत्र साढ़े बाईस हजार से नीचे होना चाहिए, ठीक है। अगर जिनको आ, पेंशन मिलती है वो क्या करेंगे भाई? उनको जो है दिव्यांगता पेंशन की प्राप्ति या परिवार वाला जो मतलब दिव्यांग पेंशन जो उनको मिलती है, उनकी जो प्रति होती है पीपीओ वाली, वो ले जानी है। भाई हमें तो मिलती ही नहीं पेंशन, तो क्या करेंगे? तो आपको जो है आय प्रमाण पत्र ले जाना है, या फिर परिवार वाला जो वार्षिक आय का हुआ होता है पहचान पत्र वो ले जाना है, या बीपीएल राशन कार्ड ले जाना है। इनमें से कोई एक चीज़ ले जानी है। या तो आपको आय प्रमाण पत्र या पीपीओ की जो है होती है प्रति दिव्यांग पेंशन आपको जो मिलती है कंप्यूटर से निकल जाएगी वो वाली, या फिर बीपीएल का राशन कार्ड ले जाना है। तीनों में से एक ले जाना आपको, ठीक है। ज़्यादातर को दिव्यांग को पेंशन मिलती है तो पेंशन वाले पीपीओ ले जानी। दूसरी चीज़ है, चौथी चीज़ लास्ट, वो है आपके पासपोर्ट साइज फोटो। फोटो आपको ध्यान रखना है, आपको दिव्यांगता दर्शाते हुए पासपोर्ट फोटो ले जाना है। ये डॉक्यूमेंट जो है आपको वहाँ पर ले जाना है, ठीक है साथियों। मिलते हैं फिर से नई।